अभी जो आप ये ग्लो मेरे चेहरे पे देख रहे हो, मैंने अभी एक पैक बना के अपने चेहरे पे लगाया था। उसके बाद मैंने अपने चेहरे पे लगाई हुई है सनस्क्रीन और लिपस्टिक। इसके अलावा मेरे चेहरे पे कोई भी मेकअप नहीं है। तो अगर आप भी ऐसा ही ग्लो चाहते हो तो आज की वीडियो पूरी ज़रूर देखना। सर्दियों में सबसे बड़ी दिक्कत होती है कि जो हमारी स्किन होती है काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाती है। जैसे ही थोड़ी थोड़ी हवा चलने लगती है उसकी वजह से हमारी स्किन काफ़ी ज़्यादा फट जाती है। आज की वीडियो देखने के बाद आपको इस समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। आज मैं आपके साथ एक ऐसा पैक शेयर करने वाली हूँ। अगर आप इसे हफ़्ते में दो से तीन बार अपने चेहरे पे लगाते हो तो आपको अपनी बेजान रूखी सूखी स्किन से छुटकारा मिल जाएगा। उसके साथ में आपकी स्किन पर बहुत ही अच्छा ग्लो आएगा, काफ़ी ज़्यादा चमकदार आपकी स्किन हो जाएगी और आपकी स्किन टाइट भी होने लगेगी। अगर आपकी स्किन टाइम से पहले लूज होने लगी है, आपके चेहरे पे काफ़ी ज़्यादा रिंकल्स की प्रॉब्लम होने लगी है, तो आप इन्हें काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकते हो आज का पैक अपने चेहरे पे लगाकर। चलिए मैं आपको बताती हूँ कि इस पैक को आपको किस तरीके से बना के अपने चेहरे पे लगाना है। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हो तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, वीडियो को कर देना लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम दोनों जगह फॉलो कर लेना। दोनों जगह मेरी आईडी है NATURAL POOJA, जो मैंने नीचे मेंशन की हुई है। चलिए मैं आपको बताती हूँ कि इस पैक को बना के किस तरीके से आपको अपने चेहरे पर लगाना है।
तो ड्राई स्किन से छुटकारा पाने के लिए आज आपको सबसे पहले यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी अलसी के बीज, यानी कि फ्लैक्स सीड्स की। हो सकता है ये आपकी किचन में हो, नहीं भी है तो आप इन्हें ऑनलाइन मंगा लीजिए या फिर आपको ये किसी भी राशन की शॉप पे आसानी से मिल जाएंगे। जो अलसी के बीज थे पहले मैंने इनको साफ़ किया, साफ़ करने के बाद धूप में सुखाया, उसके बाद मैंने क्या किया है, इनको डाला है मिक्सी जार के अंदर और अब मैं इनका पाउडर तैयार कर लेती हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो इसका पाउडर हो चुका है तैयार। मैंने एकदम बारीक तरीके से इनको पीस लिया है और अगर आपसे बारीक नहीं पिसे हैं तो आप इसे छान भी सकते हो, क्योंकि जितना बारीक आप इसे पीसोगे उतना ही अच्छे से ये पैक आपका तैयार होगा और आपको चेहरे पे लगाने में भी बहुत ज़्यादा आसानी रहेगी। तो यहाँ पे अब आपको क्या करना है, अपनी ज़रूरत के हिसाब से अलसी के बीज का पाउडर आपको ले लेना है। मैंने लिया है एक चम्मच एक बार के लिए और इसमें मैंने डाला है कच्चा दूध। आप चाहो तो उबला हुआ दूध ले सकते हो, मलाई वाला दूध ले सकते हो, कैसा भी दूध ले लीजिए, जैसा भी आपके पास पे अवेलेबल है। लेने के बाद दूध की क्वांटिटी आपको ज़्यादा ही रखनी है, मतलब जैसे कि आपने एक चम्मच भर के लिया है अलसी के बीज का पाउडर, तो कम से कम पाँच से छः चम्मच आपको इसमें डालना है दूध और दोनों को मिला के आपको इसे रखना है गैस पे गर्म करने के लिए। यहाँ पे मैंने गैस पे गर्म करने के लिए इसे रख दिया है। जब आपको लगे इसमें एक उबाल आ चुका है, मतलब ये थोड़ा सा गर्म हो चुका है, गैस को आपको एकदम धीमा कर देना है। जितना हो सके आप आपको इसे धीमी आंच पे ही पकाना है, क्योंकि धीमी आंच पे ये बहुत ही अच्छे से पक पाएगा और जो अलसी की पाउडर का इफेक्ट है वो दूध के अंदर आ जाएगा और एक काफ़ी ज़्यादा चिपचिपा टाइप में हो जाएगा, जो आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाने में आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा।
आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब आप इसे पकाओगे तो पकाओगे मतलब इसे इस तरीके से चलाते रहना है। आपकी जो चम्मच है बिल्कुल भी नहीं रुकनी चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी से गाढ़ा हो जाता है। जब आप अलसी के बीज का जेल तैयार करते हो, क्रीम तैयार करते हो, कोई हेयर पैक तैयार करते हो, तो आप जानते हो बहुत ही जल्दी से जम जाता है, सेट हो जाता है। तो आपको इसकी जो कंसिस्टेंसी है बहुत ज़्यादा थिक नहीं करनी है, एकदम थोड़ी सी पतली रखनी है लिक्विड टाइप में, क्योंकि जब आप इसे ठंडा करोगे ना तो ये सेट हो जाएगा और जम जाएगा। इतना उबलता हुआ तो आप अपनी स्किन पे इसे लगा नहीं पाओगे, तो अपनी स्किन पे तो हम तभी लगाएंगे जब ये नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने इसे कंटिन्यू चलाया और मुझे ज़रूरत पड़ी तो मैंने इसमें थोड़ा सा दूध और डाला था, क्योंकि इसे मुझे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा तो ये हमारे चेहरे पे नहीं लग पाएगा। ये जो फेस पैक मैं आपको बता रही हूँ ये फेशियल का काम करेगा। अगर आपकी लूज़ स्किन है, टाइम से पहले काफ़ी ज़्यादा आपकी स्किन लूज हो चुकी है, लटक चुकी है, तो स्किन को टाइट करने में हेल्प करेगा। उसके साथ में मतलब एंटी एजिंग का काम करेगा। और अगर आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा ड्राई रहती है, एकदम रूखी सूखी फटी फटी रहती है, आप कुछ भी लगाते हो, नहा के आते हो तब भी आप देखते हो आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा रूखी सूखी हो जाती है, तो उससे ये काफ़ी ज़्यादा बचा के रखेगी, आपकी स्किन में एक नेचुरल ग्लो बना के रखेगी। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, गैस को कर दिया है बंद। और गैस बंद करने के बाद अब आप देख सकते हो इसकी जो कंसिस्टेंसी है ना कुछ ऐसी होनी चाहिए जैसे कि मैं आपको जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ। तो मैंने गैस को कर दिया है बंद और थोड़ी देर मैं इसे इस तरीके से चला के छोड़ दूँगी। और अब मैं इंतज़ार करूँगी कि जब ये नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाएगा या फिर हल्का गुनगुना सा रहेगा, उस समय पे मैं इसे अपने अपने चेहरे पे आपको लगा के दिखाऊंगी कि आपको इसे किस तरीके से लगाना है। तो यहाँ पे ये नॉर्मल टेम्परेचर पे आ चुका है। मैंने इसे किसी बाउल के अंदर तो नहीं निकाला, इसी के साथ मैं आपको बताऊंगी। पहले आपको क्या करना है, अपने चेहरे को कर लेना है अच्छे से साफ़। अगर आपने चेहरे पे मेकअप किया हुआ है तो मेकअप को साफ़ कर लीजिए, कोई क्रीम वगैरह कुछ भी लगाया हुआ है उसको साफ़ कर लीजिए, या फिर अगर आप बाहर से आए हो तब भी आपको अपनी स्किन को साफ़ करना है, क्योंकि अगर आप मेकअप वाले चेहरे पे या फिर धूल मिट्टी आपके चेहरे पे है उसी तरीके से आप लगा लोगे उसी के ऊपर मतलब, तो आपको दाने निकल सकते हैं या फिर रेडनेस एलर्जी आपको हो सकती है। तो इसलिए चेहरे को क्लीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे जो पैक था इसे लेके मैंने एक मोटी सी लेयर बनाकर अपने पूरे चेहरे पे लगाई है। फेस पैक लगाने का एक तरीका होता है, जैसे कि आप नीचे से लगाओगे ना, नीचे की साइड से स्टार्ट करोगे इसे, तो नीचे से ऊपर की साइड लगाइए, उसके बाद इस तरीके से जैसे कि मैं लगा रही हूँ ऐसे आप लगा लीजिए। अगर आप ये वाला पैक मॉर्निंग में लगाना चाहते हो तो आप लगा सकते हो, इसकी कोई भी टाइमिंग नहीं है कि ये सिर्फ मॉर्निंग में काम करेगा आपके चेहरे पे, अगर आप इसे इवनिंग में लगाओगे तो ये काम नहीं करेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। पूरे दिन में जब भी आप फ्री होते हो, जब भी आपके पास में टाइम होता है, उस समय पे आप इस पैक को लगा लीजिए जिस तरीके से मैं लगा रही हूँ। अगर आपका पैक थोड़ा सा ज़्यादा बच गया, बन गया है तो आप उसे रख भी सकते हो और नेक्स्ट डे आप उसे अपने चेहरे पे यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने पूरी मतलब एक मोटी सी लेयर बना ली है, थोड़ा सा मेरा भी बच गया था तो मैं भी क्या करूँगी इसे कल अपने चेहरे पे लगा लूँगी। तो लगाने के बाद अब आपको छोड़ देना है कम से कम दस मिनट के लिए।
तो यहाँ पे देख देख सकते हो इसे हो चुके हैं पूरे दस मिनट। दस मिनट के अंदर ये ज़्यादा ड्राई तो नहीं हुआ था, लेकिन आपको दस मिनट के ही लिए ही रखना है, क्योंकि अभी सर्दियाँ इतनी जल्दी ड्राई नहीं होता है। अब आपको क्या करना है, स्मूथली इस पैक को आपको इस तरीके से निकाल लेना है जिस तरीके से मैं निकाल रही हूँ। अगर आप डायरेक्ट अपने चेहरे को धोगे ना तो इसे निकालने में थोड़ी सी मुश्किल आपको हो सकती है और वॉश बेसिन वगैरह भी ख़राब हो जाती है। तो इसलिए मैं क्या करती हूँ, जब भी कोई ऐसा पैक लगाती हूँ ना अपने चेहरे पर तो पहले स्पून से उसे इस तरीके से लेके और मतलब साफ़ कर लेती हूँ। तो इससे क्या होता है, जो पैक है ईजिली निकल जाता है और जब हम अपने चेहरे को साफ़ करते हैं तो हमारा जो चेहरा है वो भी अच्छे से क्लीन हो जाता है, साफ़ हो जाता है। तो यहाँ पर जो मोटा मोटा पैक था इसको मैंने इस तरीके से निकाल लिया। निकालने के बाद अब मैं क्या करूँगी, लूँगी हल्का गुनगुना पानी, मतलब कम गर्म पानी। तो उससे मैंने चेहरे को साफ़ कर लिया। सबसे लास्ट में जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपको लगाना है मॉइस्चराइज़र। तो मैंने यहाँ पे मॉइस्चराइज़र क्रीम ली है। इसे लेने के बाद मैंने अपने पूरे चेहरे पे लगा लिया। हल्के हल्के हाथों से आपको करनी है मसाज। अगर आपको धूप में निकलना है, मतलब इस पैक को लगाने के बाद बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको बाहर जाना है, तो ध्यान रखें पहले मॉइस्चराइज़र लगाएं, उसके बाद अपने चेहरे पे सनस्क्रीन लगाएं कम से कम पंद्रह से बीस मिनट पहले जब आप कहीं बाहर निकलें। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके चेहरे को, मतलब आपके चेहरे पे कैसे भी काले दाग धब्बे या फिर झाइयाँ होने से या फिर ब्राउन तिल हो जाते हैं ना चेहरे पे, उनसे आपको काफ़ी हद तक बचा बचा के रखेगा। तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें।
तो कैसा लगा मेरा आज का पैक? जिस तरीके से मैंने आपको बताया है उसी तरीके से आपको इसे अपने चेहरे पे लगाना है। आपके चेहरे की जितनी भी समस्याएं, जैसे कि अगर आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा ड्राई रहती है या टाइम से पहले आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा लूज रहने लगी है, तो आपको इन सारी ही समस्याओं से छुटकारा मिल जाएगा। आई होप आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई हो। जाने से पहले वीडियो को लाइक करके जाना। अब मैं आपसे मिलती हूँ कल नई वीडियो के साथ, नई ब्लॉग के साथ। Bye bye.